Hello दोस्तों, मैं राहुल और आप देख रहे हैं Rj Technical. दोस्तों मेरे पास है Redmi Note eight और आज करेंगे इस फोन का अनबॉक्सिंग। बेसिकली इसे मैंने जो है एम आई होम स्टोर से बाय किया है, जो कि आपके रूबी के पास एक्रोपोलिक्स मॉल है। अगर आप रूबी के आसपास रहते हैं तो एक्रोपोलिक्स मॉल में जाकर जो है इस फोन को बाय कर सकते हैं। बेसिकली इस वीडियो में मैं इसका अनबॉक्सिंग करूंगा, ओवरव्यू करूंगा, साथ साथ यहां पर थोड़े बहुत गेम प्ले भी देखेंगे कैसा होता है इस फोन में। तो वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं without wasting time. So let's go.
अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो भी मैं नए अपलोड करूंगा।
बॉक्स की बात करें तो हूबहू Redmi Note eight Pro जैसा ही पैकेजिंग है। Redmi Note eight लिखा गया है, फोन का इमेज दिया गया है, M I का लोगो है, India's number smartphone brand का स्टिकर लगाया गया है। चार जी बी चौंसठ जी वाला वेरिएंट मेरे पास है, forty eight megapixel A I quad camera. इस साइड में जो है Redmi Note eight लिखा गया है, इस साइड में भी सेम चीज लिखा गया है। नीचे तरफ जो है कुछ भी नहीं है। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर जो है नेट क्वांटिटी, प्राइस और सार वैल्यू मेंशन किया गया है। सार वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर हेड के लिए मिलता है zero point two double five W K G, body के लिए मिल जाता है one point triple zero W K G. Price की बात करें तो चार जी बी चौंसठ जी बी वाला आपको नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। इसका और एक वेरिएंट आता है जो कि आठ जी बी एक सौ अट्ठाईस जी बी जो कि बारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में मिलता है। तो दोनों में से किसी एक को आप बाय कर सकते हैं। पीछे की तरफ जो है यहाँ पर कलर मेंशन किया गया है। मेरे पास जो है नेपच्यून ब्लू कलर वाला वेरिएंट है, मेड इन इंडिया का स्टिकर लगाया गया है और स्पेक्स मेंशन किया गया है। स्पेक्स की बात करें तो यहाँ पर मिल जाता है आपको सिक्स पॉइंट थ्री इंच का full H D plus dot notch display, Corning Gorilla five का प्रोटेक्शन दिया गया है फ्रंट और बैक दोनों ही तरफ में। Qualcomm Snapdragon six sixty five octa core chipset देखने को मिलेगा। साथ साथ यहाँ पर जो है रियर में आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी लेंस दिया गया है, एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस दिया गया है, टू मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस दिया गया है, टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसिंग लेंस दिया गया है, थर्टीन मेगापिक्सल का आपको सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। यहाँ पर जो है फोर थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी देखने को मिलेगा जो कि अठारह वाट के फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करता है। Dual SIM plus S D card का भी सपोर्ट है। फिंगरप्रिंट Sensor और फेस अनलॉक जैसे फीचर देखने को मिल जाते हैं। Out of the box Android Pie देखने को मिलेगा। साथ साथ यहाँ पर जो है एम आई का खुद का कस्टम स्किन है जो कि M I U I ten वगैरह इलेवन जल्दी इसमें अपडेट आ जाएगा। और यहाँ पर जो है आपको मिल जाता है P two I splash proof coating, जिससे जो है पानी वगैरह में अगर गिर जाता है तो आपका फ़ोन जो है बच जाएगा। I R remote controller भी दिया गया है। बाकी जो है करते हैं बॉक्स को जल्दी से ओपन और देखते हैं यहाँ पर जो है फ़ोन कैसा दिखता है, बॉक्स कंटेंट क्या है। बॉक्स ओपन करते ही एक और बॉक्स देखने को मिलता है, जैसे कि हमें जो है Redmi Note eight Pro में देखने को मिला था। यूज़र मैनुअल गाइड दिया गया है और यहाँ पर जो है सिलिकॉन केस है, काफ़ी अच्छी क्वालिटी का दिया गया है। तो इन्हें रखते हैं साइड में और आते हैं बॉक्स कंटेंट की तरफ। फ़ोन देखने को मिल जाता है, फ़ोन की तरफ आएंगे बाद में, पहले बॉक्स कंटेंट को ख़त्म कर लेते हैं। यहाँ पर जो है सी टाइप केबल देखने को मिलेगा डेटा सिंकिंग चार्जिंग के लिए, जिससे जो आप चार्ज वगैरह कर सकते हैं। और बॉक्स के अंदर जो है आपको फाइनली अठारह वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलेगा आपसे, I think so, मैं होप कर रहा हूँ।
यानी कि आप जो है फ़ोन को फास्टली चार्ज कर सकते हैं बॉक्स से निकालते ही, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी जो है बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है, तो इन सबको रखते हैं साइड में और आते हैं अपने फ़ोन की तरफ। फ़ोन की बात करें तो फ़ोन जो है कुछ इस तरीके का नज़र आता है। यहाँ पर जो है स्टिकर वगैरह लगाया गया है, तो यहाँ पर जो है जल्दी जल्दी स्टिकर्स को निकाल लेते हैं बाहर। सो फ्रेंड्स, अब आप देख पाएंगे फ़ोन जो है कुछ इस तरीके का दिखता है। यहाँ पर जो है काफ़ी बढ़िया लग रहा है, ब्लू कलर वाला वेरिएंट जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। और यहाँ पर जो है आपको two point five D curve glass दिया गया है। जी हाँ friends, Redmi Note eight Pro की तरह आपको जो है थ्री डी कर्व नहीं दिया गया, यहाँ पर two point five D curve दिया गया है, जिस वजह से इसे होल्ड करने में जो है मुझे उतना खास अच्छा फील नहीं नज़र आ रहा है जैसे कि हमें जो है Redmi Note eight Pro में जो है लग रहा था। बाकी जो है काफ़ी बढ़िया देखने में, लुक वाइज जो है काफ़ी बढ़िया है, साइड में भी जो है काफ़ी बढ़िया आपको जो है डिज़ाइन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर भी अगर आप कैमरा बम्प की तरफ ध्यान दीजिएगा तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर जो है कैमरा बम्प निकला हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। लुक काफ़ी बढ़िया है। और एक चीज़ मैंने नोटिस किया, अगर आप यहाँ पर डिस्प्ले की तरफ ध्यान दीजिएगा तो यहाँ पर देखिए जो है आपको ब्लू लाइंस देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर जो है कितना कूल लगाता है इस डिस्प्ले को, मतलब काफ़ी कूल लगता है यहाँ पर डिस्प्ले इसकी वजह से। बाकी यहाँ पर जो है बात करते हैं डिस्प्ले की, तो सिक्स पॉइंट थ्री इंच का जो है आपको यहाँ पर full H D plus display देखने को मिल जाता है, जो कि देखने में काफ़ी बढ़िया है। डिस्प्ले क्वालिटी यहाँ पर रियली में काफ़ी अच्छा है। इवन आप यहाँ पर जो है वीडियो वगैरह को काफ़ी अच्छे तरीके से इंजॉय कर पाएंगे। व्यू एंगल वगैरह भी काफ़ी सही है, तो डिस्प्ले के मामले में जो आपको कोई भी इश्यू नहीं नजर आएगा। बाकी यहाँ पर जो है कर लेते हैं फ़ोन को बूट, और जब तक ये फ़ोन बूट होता है तब तक जो है आपको एक फिजिकल ओवरव्यू दे देते हैं इस फ़ोन का। फिजिकल ओवर बात करें तो फ्रंट टॉप में मिल जाता है आपको थर्टीन मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा, Sensor वगैरह दिया गया है, एल ई डी नोटिफिकेशन लाइट देखने को मिल जाएगा, ईयर स्पीकर दिया गया है। फ्रंट बॉटम में आपको ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन देखने को मिलेगा, Redmi का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा और एक ब्लू लाइन भी देखने को मिलेगा। लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो है सिम ट्रे देखने को मिल जाता है, जहां पर आप जो है एक टाइम पे दो सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। राइट हैंड साइड में जो आपको वॉल्यूम बटन और पावर बटन देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको सेकंड नॉइस कैंसिलेशन माइक देखने को मिलेगा, एयर ब्लास्टर देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको three point five audio jack देखने को मिलेगा, प्राइमरी माइक देखने को मिलेगा, प्राइमरी स्पीकर देखने को मिलेगा, सी टाइप पोर्ट देखने को मिलेगा डेटा सिंक और चार्जिंग के लिए। पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको जो है क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, forty eight plus eight plus two plus two megapixel का डुअल एल ई डी फ्लैश दिया गया है, फिंगरप्रिंट Sensor दिया गया है जो कि काफ़ी छोटा है, और यहाँ पर जो है नीचे Redmi का ब्रांडिंग देखने को मिल जाता है। सो फ्रेंड्स, फोन यहाँ पर बूट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। बूट होने के बाद आपको जो है कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। हूबहू Redmi Note eight Pro जैसा ही इंटरफेस है, क्योंकि दोनों ही M I U I ten पे रन करते हैं। यहाँ पर कुछ प्रीलोडेड एप्लीकेशन वगैरह दिया गया है, आप चाहे तो अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपको अनइंस्टॉल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो यहाँ पर कोई इशू नहीं है।
ऐप दिया गया है, अनइंस्टॉल का भी ऑप्शन दिया गया है, बट यहाँ पर दिया ही क्यों जाता है, नहीं देते तो काफ़ी बढ़िया होता। फ़ोन को बूट करते हैं, मैंने फेस अनलॉक फिंगरप्रिंट को सेट कर दिया था, तो एक बार चेक करते हैं इसका फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट सही तरीके से वर्क करता है कि नहीं। तो यहाँ पर मैंने लॉक किया और ये मैंने टच किया और ये ओपन लॉक किया, टच किया, ओपन लॉक किया, टच किया, ओपन। तो यहाँ पर जो है फिंगरप्रिंट Sensor मुझे काफ़ी स्लो लगा। ये देखिए, देख पा रहे हैं, टच किया और यहाँ पर काफ़ी स्लो जो है रिस्पॉन्स दे रहा है, एक दो सेकंड बाद ये रिस्पॉन्स दे रहा है। तो फिंगरप्रिंट Sensor इसका थोड़ा सा स्लो है। बाकी चेक करते हैं फेस अनलॉक को। तो फ़ोन को लॉक करता हूँ, फेस लाया, ओपन लॉक किया, फेस लाया, ओपन लॉक किया, फेस लाया, ओपन। तो यहाँ पर फेस अनलॉक जो है फिंगरप्रिंट के मुकाबले थोड़ा सा फास्ट है, काफ़ी अच्छी बात है। हालांकि फेस अनलॉक में उतना भरोसा मत कीजिएगा, फेस अनलॉक जो है फेक होता है ज़्यादातर फ़ोन में। बाकी यहाँ पर जो आ जाते हैं सेटिंग्स पे और यहाँ पर आते हैं अबाउट फ़ोन में, और यहाँ पर आप देख पाएंगे Redmi का Note eight लिखा गया है और यहाँ पर सिक्योरिटी पैच जो है एक नौ दो हज़ार उन्नीस का है, जो कि लेटेस्ट है। Android Pie out of the box आपको देखने को मिल जाता है और जल्दी इसमें जो है एंड्रॉयड टेन का भी अपडेट आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर जो है मेरे पास चार जी बी चौंसठ जी बी वाला वेरिएंट है। चौंसठ जी बी में से फर्स्ट बूट में forty nine point one G B available आपको देखने को मिल जाता है। और रैम की बात करें तो यहाँ पर जो है आपको फर्स्ट बूट में रैम देखने को मिलता है चार जी बी में से two point one G B available, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा रैम जो है क्लियर रहता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। बाकी आते हैं Camera एप्लीकेशन पे और यहाँ पर जो है Camera इंटरफेस को देखते हैं। तो Camera इंटरफेस आपको हूबहू Redmi Note eight Pro जैसा ही नज़र आएगा। यहाँ पर देखिए आपको जो है वाइड एंगल लेंस देखने को मिल जाएगा, वाइड इमेजेस वगैरह कैप्चर करने के लिए टू एक्स दिया गया है। और माइक्रो लेंस की बात करें तो ऊपर की तरफ आपको जो है माइक्रो लेंस दिया गया है, आप जो है माइक्रो इमेजेस वगैरह कैप्चर कर सकते हैं, यानी कि यहाँ पर जो है छोटे छोटे ऑब्जेक्ट के इमेजेस वगैरह कैप्चर कर सकते हैं। अड़तालीस मेगापिक्सल का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जिससे आप जो है एनेबल करके अड़तालीस मेगापिक्सल इमेज वगैरह कैप्चर कर सकते हैं। पोर्ट्रेट का ऑप्शन देखने को मिलता है, यहाँ पर आप जो है बैकग्राउंड को कम ज़्यादा ब्लर कर सकते हैं। और यहाँ पर जो है एक छड़ी दिया गया है ब्यूटिफिकेशन का, ब्यूटिफिकेशन कम ज़्यादा कर सकते हैं। पोर्ट्रेट में वीडियो वगैरह का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जहां पर आप फुल एच डी तक वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्लो मोशन का वीडियो रिकॉर्डिंग ऑप्शन देखने को मिलता है, one twenty F P S slow motion video record कर सकते हैं, two forty F P S slow motion video record कर सकते हैं। यहाँ पर जो है टू फोर्टी तक ही आपको स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन मिलता है। और मैं अभी फिलहाल के लिए आप जो है कुछ सैंपल्स वगैरह दिखा देता हूँ इमेज की। जल्दी मैं इसका फुल कैमरा रिव्यू लेकर आऊँगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा। अभी फिलहाल आप जो है कुछ कैमरा सैंपल्स देख लीजिए।
Gameplay की बात करें तो यहाँ पर जो है आप pubg खेल पाएगा, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। pubg खेलने में जो है आपको ज़्यादा इशू नहीं नज़र आएगा, pubg बढ़िया आराम से आप यहाँ पर जो है चला पाएगा। और यहाँ पर अगर बात करते हैं ग्राफिक्स की, तो ग्राफिक्स यहाँ पर आपका जो है सेटिंग्स पे चलते हैं और यहाँ पर जो ग्राफिक्स है वो आपका जो है स्मूथ रहता है और फ्रेम रेट आपका जो है मीडियम रहता है। बाय डिफॉल्ट ग्राफिक्स आप यहाँ पर जो है बैलेंस तक ले जा सकते हैं और यहाँ पर जो फ्रेम रेट है वो मीडियम रहेगा। बाकी यहाँ पर जो है pubg अगर आप चाहें तो काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले कर पाएंगे। हालांकि मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इस वजह से मैं जो यहाँ पर खेल पे ध्यान नहीं दे पा रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है अब खेलते हैं call of duty और देखते हैं call of duty यहाँ पर जो है कैसा प्ले होता है। सो, बात करते हैं call of duty की, तो यहाँ पर जो call of duty है वो काफ़ी स्मूथली तरीके से प्ले हो रहा है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। आपको जो है थोड़ा भी लैग या फिर फ्रेम ड्रॉप देखने को नहीं मिलेगा call of duty खेलते हुए। call of duty यहाँ पर जो है काफ़ी अच्छे तरीके से प्ले हो जाता है। इनफैक्ट अगर मैं आपको जो है यहाँ पर call of duty का ग्राफिक्स दिखाऊं तो चलते हैं सेटिंग्स पे और यहाँ पर सेटिंग्स और यहाँ पर ग्राफिक्स, तो आप देख पाएंगे call of duty जो है हाई ग्राफिक्स पे और यहाँ पर फ्रेम रेट भी आपका हाई है। आप यहाँ पर जो है मैक्स तक ले जा सकते हैं फ्रेम रेट को और यहाँ पर वेरी हाई करते हैं तो यहाँ पर फ्रेम रेट आप वेरी हाई तक रख सकते हैं। तो call of duty यहाँ पर जो अपने फुल ग्राफिक्स के साथ यहाँ पर चलता है, तो आपको यहाँ पर जो है call of duty खेलने में कोई भी दिक्कत या फिर कोई भी जो है परेशानी नहीं नज़र आएगा, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। बाकी मैं इसका डेडिकेटेड जो है गेमिंग रिव्यू जल्दी लाऊंगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा अभी फ़िलहाल, और जल्दी मैं इसका जो है फुल गेमिंग रिव्यू कराऊंगा।
तो मेरे चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ये जो है छोटा सा वार्म अप मैच था pubg और call of duty का। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर की बात करें तो यहाँ पर इसने स्कोर किया है one lakh sixty eight thousand eight hundred twenty eight. Geekbench score की बात करें तो यहाँ पर इसने स्कोर किया है सिंगल कोर में one thousand five hundred nineteen, multi core में इसने स्कोर किया है five thousand six hundred seventeen. ये फोन जो है wide band security level L one को सपोर्ट करता है, यानी कि आप यहाँ पर Amazon, Netflix वगैरह में जो है फुल एच डी कंटेंट का मजा उठा पाएंगे, जो कि काफी अच्छी बात है। सेंसर्स की बात करें तो इस फोन में जो आपको हर तरह के सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे। टेम्परेचर हो गया, यहाँ पर स्टेप काउंटिंग हो गया, प्रॉक्सिमेट्री हो गया, मैग्नेटिक हो गया, ग्रेविटी हो गया, जायरोस्कोप हो गया, सभी तरह के सेंसर्स दिए गए हैं। सेंसर्स के मामले में यहाँ पर जो है कोई भी कंजूसी नहीं किया गया, जो कि ये फोन जो है at a time ten multiple touch को सपोर्ट करता है, जो कि काफी अच्छी बात है। इस फोन में जो आपको पहले से ही कैमरा टू ए पे एनेबल देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। आप यहाँ पर जो है गूगल कैमरा को इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर इसके लिए कोई भी गूगल कैमरा एप्लीकेशन आता है तो मैं डेफिनेटली जो है अलग से वीडियो बना दूंगा। सो फ्रेंड्स, ये था एक छोटा सा unboxing overview Redmi Note eight का। I hope आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। बाकी यहाँ पर जो है इस फोन से रिलेटेड मैं और भी बहुत सारे वीडियोस लाने वाला हूं, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे जब भी मैं कोई नया वीडियो को आपको जो नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और यहाँ पर जो है वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि वीडियो बनाने में काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगता है, तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कर दीजिएगा। साथ साथ इस फोन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर आप मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, वहां पर मैं काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ। बेसिकली इंस्टाग्राम अकाउंट में आप कुछ भी कर सकते हैं, मतलब मैसेज वगैरह कर सकते हैं, जिससे हमारा जो कम्युनिकेशन है वो काफ़ी ईजी हो जाता है, क्योंकि वहाँ पर डायरेक्टली मैं आपसे चैट कर पाऊंगा और साथ साथ आप वहाँ पर वॉइस चैट भी कर सकते हैं। और कोई भी दिक्कत वगैरह आता है तो आप डायरेक्टली जो है स्क्रीन रिकॉर्ड करके भी भेज सकते हैं, या फिर आप जो है स्क्रीनशॉट लेकर भी भेज सकते हैं, जिससे मैं जो है प्रॉब्लम का सॉल्यूशन इजीली बता पाऊंगा। तो इंस्टाग्राम अकाउंट को फॉलो कर लीजिए, जिससे हमारा जो कम्युनिकेशन है वो काफ़ी ईजी हो जाएगा। सो फ्रेंड्स, मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए Rj Technical के साथ।